जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस समय रेलवे की भर्ती को लेकर काफ़ी ज़्यादा अफरा तफरी का माहौल है, काफ़ी ज़्यादा भ्रम की स्थिति जो है उत्पन्न हो रही है। सोशल मीडिया पर आप लोग देखते होंगे कि जो बड़े-बड़े यूट्यूब चैनल भी हैं वो भी रेलवे में जो नई भर्ती है इसका दावा ठोक रहे हैं। क्या वास्तव में ऐसा है? इसका सच्चाई से कितना वास्ता है? कितना समय रेलवे विभाग अभी और लगाएगा इन वैकेंसीज़ को लाने के लिए? देखिए, सबसे पहले मैं दो चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि RAILWAY GROUP D एनटीपीसी 2019 में भर्ती आई, उसके बाद में कोई भर्ती नहीं आई। आरपीएफ की लंबे अरसे से भर्ती नहीं आई। तो रेलवे विभाग में रिक्तियाँ तो हैं, क्योंकि सबसे बड़ा विभाग है जिसमें सबसे ज़्यादा कर्मचारी कार्यरत हैं, लगभग चौदह लाख से ज़्यादा कर्मचारी रेलवे विभाग से जुड़े हुए हैं। तो ऐसे में एक बड़ी रिक्वायरमेंट, लगभग लगभग एक अंदाज़ा था कि लगभग तीन लाख के आसपास रेलवे में पद खाली पड़े हुए हैं। तो क्या भरने का कोई विचार रेलवे ने बनाया है? तो आप लोग देख रहे हैं कि लंबे अरसे से रेलवे इसके संबंध में कोई सूचना जारी नहीं किया है। तो हाल ही में जो सोशल प्लेटफॉर्म पर, सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पे, फेसबुक पे, यहाँ तक कि गूगल अपनी कम्युनिटी में ये चीज़ डाल के मेंशन कर रहा है। गूगल क्रोम में आप लोग जब देखोगे तो वहाँ स्क्रॉल करते हुए जब न्यूज़ में आओगे तो वहाँ आपको ऐसी जो खबरें हैं वो देखने के लिए मिल जाएंगी। तो पंचानवे हज़ार पदों पर भर्ती। देखिए भाई, मैं इतना तो क्लियर कर देना चाहता हूँ कि भाई चुनाव है 2024 में, रेलवे विभाग में भर्ती तो आनी चाहिए। जैसे कि SSC GD की जो भर्ती है, SSC GD की भर्ती लगातार ही आ रही है। 2021 में आई है ना, 2021 में, 2022 में और 2023 में भी घोषणा कर दी है। तो एक इशारा स्पष्ट हो जा रहा है, बस एक चीज़ जो इसे लाने के लिए, यानी रेलवे की जो भर्ती आएगी इसके लिए सबसे ज़्यादा अगर कहीं से पता चलता है तो वो 2024 के चुनाव से ही ज़्यादा पता चलता है। लेकिन आएगी कौन से महीने में ये फिक्स नहीं है, है ना, लेकिन भर्ती आएंगी इतना मैं पक्का कह रहा हूँ। रेलवे भर्ती जरूर करेगा और रेलवे क्या करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट कराएगी, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट 2024 में लोकसभा का चुनाव लड़ेगी। और ये लोकसभा का चुनाव किसी एक स्टेट से नहीं होता, सभी स्टेट और सभी जो यूटी यानी कि यूनियन टेरिटरी संघ शासित प्रदेशों को मिला के चुनाव होता है। तो ऐसे में देखिए अभी गूगल ने क्या अपडेट जारी की है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। रेलवे 10वीं 12वीं प्लस इसमें ग्रेजुएशन तक की जो योग्यता है इसके आधार से वैकेंसी निकालता है। गूगल क्रोम ने क्या जारी किया है फरमान में वो आपको लोगों को दिखाऊंगा। कितनी सत्यता है, तो सत्यता देखिए अभी नहीं है, ये वैकेंसी अभी हाल फिलहाल में आप लोगों को देखने के लिए नहीं मिलेगी, लेकिन इस साल के अंत तक भर्ती आपको देखने के लिए मिल सकती है, पूरी पूरी संभावना है।
देखिए आज ही की अपडेट है जिसमें बताया गया है कि गार्ड क्लर्क के पदों पर आ रही है भर्ती। रेलवे में एनटीपीसी की आएगी, ग्रुप डी की आएगी, आरपीएफ की वैकेंसी आएगी, एसआई और कांस्टेबल की। तो उसी से देखिए ये यहाँ आप लोग देखिए, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने हाल ही में रेलवे की ओर से एक बड़ी भर्ती निकाले जाने की ओर इशारा किया है और अब रेलवे ने इस भर्ती के लिए नोटिफिकेशन प्रक्रिया पर काम शुरू कर दिया है, ठीक है ना। और हम आपको रेलवे की इस सबसे बड़ी चर्चित भर्ती को लेकर कुछ अहम जानकारी दे रहे हैं, जिसमें गुड्स गार्ड्स की भर्ती हो सकती है, RAILWAY GROUP D भर्ती हो सकती है, ठीक है ना। और यहाँ देखिए RAILWAY GROUP D के लिए शैक्षिक योग्यता इन्होंने बताई है, 10वीं 12वीं पास चाहिए, उसमें 12वीं पास मांगा जाता है, कुछ पद में 10वीं भी मांगा जाता है, कुछ में आईटीआई भी मांगा जाता है, ठीक है ना। तो RAILWAY GROUP D की भर्ती के लिए उम्र सीमा क्या रहती है, 18 से 40 वर्ष रहती है। चयन की जो प्रक्रिया होती है वो आपकी एग्ज़ाम से होती है, फिजिकल से होती है, है ना। तो इस प्रकार से आप लोग देखिए देख, देखिए रेलवे की भर्ती को लेकर चयन प्रक्रिया पर लोग विचार कर रहे हैं, लेकिन आपको बताते चले कि अभी कुछ स्पष्ट नहीं है। अगर स्पष्ट है तो केवल इतना कि रेलवे द्वारा नोटिफिकेशन जारी होने के साथ ही इस मुद्दे पर सभी आशंकाएँ दूर हो जाएंगी, नोटिफिकेशन में सारा कुछ जारी हो जाएगा। नोटिफिकेशन कब तक आएगा तो देखिए फिलहाल नोटिफिकेशन को लेकर जो अपडेट आ रही है उसके हिसाब से इतना निकल कर सामने आ रहा है कि रेलवे द्वारा सितंबर के मध्य तक नोटिफिकेशन, देखिए सितंबर के मध्य तक ये दावा ठोक रहे हैं। जहाँ तक मुझे लगता है कि सितंबर के मध्य में दावा जो है शायद जहाँ तक मुझे लगता है कम चांस है सितंबर के मध्य तक आने के, है ना, क्योंकि सितंबर का मध्य तो आ चुका है, ठीक है, चांस कहाँ है, सितंबर का मध्य तो आ चुका है, है ना। चलिए और 2 से 3 दिन बचे हुए हैं भाई, आज 13 तो हो ही गई, कहने का मतलब ये है, ठीक है। तो आ, अभी और इंतज़ार करते हैं क्या होता है क्या नहीं होता है, कितनी सत्यता इस खबर में है, क्योंकि ये सितंबर के मध्य का दावा ठोक रहे हैं। अगर ये नहीं आती है तो फिर भाई इस साल के अंत तक भर्ती आ सकती है, पूरी पूरी संभावना है।